देखिए Bharat@9 Kavendra Chauhan के साथ।
इसी मंदिर की जो चर्चाएं हैं वो यहाँ से लेकर दिल्ली तक आम है।
तपोभूमि है ये जगह, मतलब कोई मामूली थोड़ा कि यहाँ पर 84 लाख ऋषियों ने तपस्या की है।
हाँ, तो ये जो है यहाँ से गुफा जो है वो नज़र आ रही है। तो ठीक है, तो ये गुफा जो है ये इस मंदिर के अंदर गुफा है, ठीक है, अंदर से यहाँ से कहीं से जा रही है ये, ठीक है। तो ये गुफा आपको दिखा रहे हैं, एक्सक्लूसिव तस्वीरें हैं ये। घूंघट का जमाना चला गया, आप घूंघट काहे लगा रही हैं आप?
तपोबलम महाबलम, तपस्या करो यहाँ तो मिलेगा।
देखिए Bharat@9 Kavendra Chauhan के साथ।
पूरा देश आज विजयदशमी का त्योहार मना रहा है। इस त्योहार की सबसे मुख्य चीज़ों में जो सबसे पहले शामिल है वो ये है कि दशहरे का मेला लगना और रावण का पुतला दहन होना। देश के हर राज्य, हर शहर, हर जगह यही तस्वीर दशहरे के दिन देखने को मिलती है। लेकिन अगर एक बात आपसे कही जाए कि एक ऐसी जगह भी है जहां पर रावण का पुतला दहन नहीं किया जाता बल्कि उनको पूजा जाता है, और ये है रावण की जन्मस्थली। बिल्डिंगों से आप देख सकते हैं कि ये मैं कौन सी जगह पर हूँ, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये जगह है ग्रेटर नोएडा। ग्रेटर नोएडा में लंबी लंबी इमारतें हैं, गगनचुंबी इमारतें हैं, लेकिन इसी के बीच एक गांव बसा है जिसका नाम है बिसरख गांव। बिसरख गांव की जो एक खास बात है वो ये है कि यहीं पर रावण ने अपना बचपन गुजारा था, यही उनकी जन्मस्थली बताई जाती है। इसके बारे में क्या कुछ कहानियां हैं, क्या कुछ चर्चाएं जो हैं वो ज़्यादा पब्लिक डोमेन पर है, उस पर भी चर्चा करेंगे। ये मंदिर है जो अष्टमुखी मंदिर है भगवान शिव का, उसको यहाँ पर दूर दराज से लोग आते हैं, श्रद्धालु देखने आते हैं, लेकिन दशहरे पर इसकी जो गरिमा है वो और ज़्यादा बढ़ जाती है। इस मंदिर के अंदर चलेंगे, देखेंगे कि इस मंदिर के अंदर जो शिव जी का मंदिर है वहाँ पर और भी काफ़ी श्रद्धालु दूर दूर से आए हुए हैं। तो इसकी जो कहानी है वो ये है, विश्वसया जो यहाँ पर ऋषि जी थे उन्होंने इस मंदिर की स्थापना की थी। उनकी पत्नी थी केकसी, तो उन्हीं के 4 बच्चे थे जिसमें से 3 जो थे वो रावण, कुंभकर्ण और विभीषण थे, और शूर्पणखा एक बेटी थी। तो उन्हीं में से रावण जो थे सबसे बड़े पुत्र थे, सबसे प्रिय पुत्र थे, और उन्हीं की जन्मस्थली के नाम से ये जगह जो है प्रसिद्ध है। हालांकि ये जो मंदिर है ये शिव मंदिर है, इसको अष्टमुखी मंदिर कहा जाता है। इसके आपको दिखाएंगे, यहाँ पर श्रद्धालु भी काफ़ी मौजूद हैं। तो बम बम भोले के जयकारों की आवाज़ भी आप सुन सकते हैं काफ़ी। तो ये मंदिर, इसको पूरा एक बार राउंड लेंगे, इसका पूरा चक्कर लेंगे और दिखाएंगे आपको कि ये मंदिर आखिर दिखता कैसा है। तो जन्मस्थली के नाम से मंदिर मशहूर है और इसके साथ ही यहाँ जो रावण की जन्मस्थली है इसलिए ये विशेष रूप से चर्चा में रहता है, क्योंकि एक इकलौती ऐसी जगह है जहाँ पर रावण को पूजा जाता है। और आज से कुछ समय पहले की मैं बात करूं, मैं कहानियों में पढ़ रहा था, सुन रहा था, तो देखा था कि तो देखा था कि कैसे यहाँ पर कुछ समय पहले तक तो दशहरे के दिन यहाँ पर शोक भी निकाला जाता था, लेकिन जैसे जैसे समय बदला तो लोग भी बदलते चले गए। हालांकि आज भी यहाँ पर रामलीला का मंचन नहीं होता और रावण दहन की कोई भी यहाँ पर जो प्रक्रिया है वो नहीं होती है। ये सबसे प्रमुख चीज़ यहाँ पर है। इसको बताया जाता है कि गुफा है, तो गुफा के अंदर जाने का विचार है?
जी।
कहाँ जा रही है गुफा?
दूतेश्वर मंदिर जहाँ रावण के पिताजी जाके यहाँ इसी की गुफा के थ्रू जो है वहाँ पे जाके भगवान भोले का जो है वो जल चढ़ाते थे, उनकी पूजा आराधना करते थे। वो यही रास्ता है जो डायरेक्ट इस समय गाजियाबाद घंटाघर के पास में दूतेश्वर मंदिर है, स्थित है।
ठीक है, ठीक है, काफ़ी पुरातत्व उस नज़र से भी देखें तो काफ़ी चीज़ें यहाँ मिलती रही हैं, दिखती रही हैं। ठीक है, गुफा वहाँ तक जाती है, लेकिन आखिरी समय में आपको कब यहाँ पर बताया गया कि ये गुफा जो है कोई गया हो, ऐसी कोई कहानी है जो यहाँ से उस गुफा से वहाँ तक पहुँचा हो?
हम यहाँ लगभग 7-8 सालों से हर दशहरे पे आते हैं।
हर दशहरे आते हैं
जी हाँ, और भगवान की
जी। आपका नाम भी, आप भी आ जाइए, आपका नाम बताइएगा।
रजत सक्सेना।
अच्छा, रजत जी, आप कहाँ से आए रजत जी?
हम यहीं से गौर सिटी के पास में साई उबन सोसाइटी पड़ती है, वहाँ से आते हैं। हम हर साल दशहरे वाले दिन आते हैं और इस साल तो फिर भी माहौल काफ़ी वैसा है, लेकिन हर साल देखने को मिलता है कि यहाँ पे माहौल जो है शोक सा होता है। यहाँ पे रावण दहन नहीं होता है और काफ़ी जो है कोई सेलिब्रेशन नहीं होता है दशहरे का कि भगवान राम की विजय कब होता है।
यहाँ तो इसमें मुझे मेरे ख्याल से इस पूरे क्षेत्र में ही शायद रामलीला का मंचन भी, रावण दहन कुछ भी नहीं होता है।
जी जी जी, कुछ नहीं होता है।
नहीं, कुछ नहीं होता, शोक मनाया जाता है एक तरह से रावण जी की जन्मभूमि
हमें तो महंत जी ने बताया था कि ये गुफा जो है इसमें काफ़ी सांप वगैरह थे, इस वजह से इसको बंद कर दिया गया था। अब ये देख रहा हूँ मैं, ये खोल दी गई है इस वर्ष जो है, बाकी ये लॉक रहती थी। तो इसमें काफ़ी सर्प वगैरह थे, जो कि हमारी महंत जी से जैसी बात हुई थी।
पहले इतिहास की कहानियों में तो हमने भी काफ़ी पढ़ा है कि इस किले के अंदर जो गुफा जाती है वो उस किले निकलती है, इस मंदिर से जो गुफा जा रही है उस मंदिर निकलती होगी। लेकिन आज के दौर में तो ये सब चीज़ें मुमकिन नहीं है, क्योंकि कौन ही इतना भक्ति में होकर यहाँ से वहाँ तक जा पाएगा। लेकिन आखिरी कोई कहानी आपने सुनी कि यहाँ से कोई गया हो, कहीं तक जाने की कोशिश भी की हो? नहीं सुनी होगी।
नहीं।
चलिए ठीक है, चलिए हम देखने की कोशिश कर लेते हैं कहाँ तक है ये। आइएगा ज़रा, आइए। रोशनी है यहाँ? रोशनी की कोशिश करते हैं।
आइए मैं मोबाइल जला लेता हूँ।
तो ये जो है यहाँ भी जाती है ये जगह, ये तो सीढ़ियाँ ही सीढ़ियाँ नज़र आ रही हैं यहाँ पर। ये बनाई हुई हैं, सीमेंट से बनाई हुई हैं। ठीक है, कैमरामैन को जगह दे दीजिए थोड़ी सी।
हाँ, आइए आइए
कैमरामैन सबसे पीछे रह गए। कैमरामैन आपको आगे रहना, हम अंदर चले जाएंगे, इसका कोई मतलब नहीं बनेगा, ठीक है ना। अगर आप दिखाएंगे ही नहीं तो हमारे जाने का भी कोई मतलब नहीं बनता। अरे कैमरामैन साहब, आपको आगे आना होगा, आप ही तो दिखाएंगे, हम नहीं दिखाएंगे, आप ही दिखाएंगे इस चीज़ को, ठीक है। हमारे जाने का कोई मतलब नहीं है अगर आप नहीं जा सकते तो।
और अंदर चलिए।
नहीं, कैमरे पे कैमरा नहीं दिखेगा तो हमारे जाने का कोई मतलब नहीं। अब तो चले जाएंगे, बहुत आगे तक चले जाएंगे, ठीक है। तो फ्लैश तो है, लेकिन यहाँ तो कोई कमरा लग रहा है, कोई कमरा सा दिखता है यहाँ पर। तो ये ख़त्म है यहाँ पर, कमरे के बाद ये कमरा है यहाँ पर।
देखिए कमरा है यहाँ पर सिर्फ, देखिए नहीं मैं चला जाता हूँ, लेकिन यहाँ सिर्फ कमरा दिख रहा है मुझे। अच्छा, कमरे के बाद जो है यहाँ पर गुफा है, ये गुफा है, छोटी सी जो गुफा दिख रही है।
जी जी
रुकिए रुकिए, इस कैमरामैन को आगे आ जाने दीजिए, कैमरामैन पीछे पीछे नहीं रहना आपको, आपको आगे आगे रहना है। हाँ, तो ये जो है यहाँ से गुफा जो है वो नज़र आ रही है। तो ठीक है, तो ये गुफा जो है ये इस मंदिर के अंदर गुफा है, ठीक है, अंदर से यहाँ से कहीं से जा रही है ये, ठीक है। तो ये गुफा आपको दिखा रहे हैं, एक्सक्लूसिव तस्वीरें हैं ये। इस गुफा में वैसे तो यूँ तो आने की मनाही है, लेकिन आज काफ़ी लोग श्रद्धालु भी हमारे साथ मौजूद थे, तो उनके साथ हम लोग ने इस गुफा के दर्शन भी कर लिए। तो ये गुफा जो है दुधेश्वरनाथ मंदिर बताया जाता है, वहाँ तक पहुँचती है, जो रावण के पिता का ही मंदिर था। ठीक कहा मैंने?
जी जी, भोले बाबा का आराधना होती थी वहाँ।
ठीक है, तो भोले बाबा की आराधना होती थी वहाँ पर, उन्हीं का मंदिर था। इस गुफा को हमने दिखाया, एक्सक्लूसिव तस्वीरें थी आपके सामने। यहाँ पर ये bisrakh गांव जो है, यहाँ पर कुछ महिलाएं भी हमें मिली हैं, इन महिलाओं से भी बातचीत करेंगे। अब घूंघट का जमाना चला गया, अब घूंघट काहे लगा रही हैं आप, छोड़िए उसको। ये बताइए कि यहाँ पर क्या लग रहा है। हम मंदिर की ठीक है, हम राजनीति की भी बात कर रहे हैं। कहा जाता है कि बुराई पर जो अच्छाई की जीत है वो आज विजयदशमी उसको लेकर मनाया जाता है, लेकिन ये ऐसा गाँव है जहाँ पर रावण का तो पुतला दहन ही नहीं किया जाता। क्या है ये?
पहले से नहीं किया जाता, जो पहले से बड़े बूढ़े नहीं मनाते तो अब मनाते नहीं है। पहले कुछ ऐसा अनहोनी हुई होगी जिस वजह से नहीं मनाते वो।
नहीं मनाते तो नहीं मनाते, बिल्कुल
ये मानते हैं भाई हमारे यहाँ का है, हमारा गांव भी आज के दिन ऐसा ही हो जाता है कुछ।
गमगीन सा रहता है।
हाँ, गांव में अंदर जाके देखो ऐसा लगेगा कोई रहता है या नहीं, उजड़ा उजड़ा सा प्राकृतिक ही हो जाता है।
हाँ, उजड़ा उजड़ा। अच्छा, प्राकृतिक है ये।
ये हर साल होता आता है, सुना सुना ऐसे चहल पहल काफ़ी रहती है।
हाँ, तो ये भी बता दो, ये हाँ ये भी बता दो फिर कि क्या लग रहा है, माहौल क्या है?
आज के दिन ऐसा ही हो जाता है कुछ।
चुनाव सर पर आ गया बिल्कुल उत्तर प्रदेश का, क्या लग रहा है?
चुनाव में नहीं, अभी तो कुछ, आज का दिन तो वैसे ही शांत है।
अब दिन तो शांत है, लेकिन चुनाव क्या लग रहा है? चुनाव क्या लग रहा है? एक तरफ योगी बाबा जी सत्ता में बैठे हैं, योगी बाबा जी मुख्यमंत्री हैं, योगी आदित्यनाथ, अखिलेश यादव जी भी हैं। कुछ अब चुनाव के बारे में पढ़ा लिखा समझा कुछ?
यहाँ कोई कुछ नहीं करता। <laughs> बहुत
बस पति ने जो बता दिया उसी में वोट डाले आप जाके।
कोई कुछ नहीं करता, बहुत बुरा हाल चल रहा है
अभी
खुद जाते हैं वोट डालने?
वैसे। हाँ जी, बहुत तो डालते हैं।
वोट डालने जाते हैं तो क्या मतलब घर में समझा दिया जाता है, ससुर जी समझा देते हैं कि उनको वोट डाल दिए,
गलत का चुनाव भी हम ही करते हैं,
देखते हैं बाहर है तो जैसा आगे को देखते हैं उसी हिसाब से घर में भी बता देते हैं, तो ऐसे ही चल।
गलत का चुनाव भी हम लोग ही करते हैं।
घर में बता देते हैं वही वोट डाल देते हैं।
थोड़ी ना बाहर जाते हैं, जब बड़े लोग बाहर जाते हैं बड़े घर के, तो वो आगे देखते हैं तो तभी तो हमें बताते हैं।
हाँ, क्या बता रहे हैं इस बार घर के बड़े?
लेडीज़ का तो ये है, अभी तो नहीं कोई डिस्कस हुआ, अभी नहीं कुछ हुआ,
अभी कुछ नहीं बताया, चुनाव के दिन ही बताएंगे।
अभी नहीं हुआ।
हाँ? क्या मतलब ये बताइए, सड़कें वड़के कुछ काम वाम आपको होता नजर आया? कुछ सुरक्षा को लेकर पुलिस थोड़ी चाक चौबंद हुई हो?
जो पासा पलटते देर नहीं लगती चुनाव में तो।
हाँ।
<laughs> एक घंटे में बदल जाते हैं लोग।
अच्छा, हाँ।
वही है बस, अभी वही चल रहा है,
अच्छा, माहौल वही है मतलब।
वही है अभी ऐसा कुछ नहीं है।
चलिए, हाँ चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए, धन्यवाद धन्यवाद। तो और भी काफ़ी साथी हमारे साथ मौजूद हैं।
गाँव के प्राचीन हैं, इनके पास कुछ और भी न्यूज़ेज़ हैं, आप बता सकते हैं भैया?
हाँ नहीं, बिल्कुल बिल्कुल जानने की हर कोशिश करेंगे जी। बताइएगा, नाम बताइएगा पहले अपना, कहाँ से आप?
मेरा नाम आनंद गौतम, मैं बिसरख से ही मूल निवासी हूँ। और ये हमारा जो गांव है रावण के नाम से ही प्रसिद्ध है। यहाँ के जो विशेषर जी थे वहीं पे पूजा करते थे गांव में, उसमें उसके बाद ऐसे चले, फिर चले गए वो।
ठीक है, चलते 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 बात। हाँ अच्छा, चले गए फिर वो, तो उसके बाद से, लेकिन वहाँ वो जो शुरू हुआ एक बार पूजा का जो सिलसिला था वो आज तक है यहाँ।
और ये हमारा, हाँ पूजा का है वो आज तक
हाँ हाँ अच्छा।
वो पूजा का है। और काफ़ी अभी मूर्ति स्थापना पे लगी और यहाँ पे काफ़ी, हाँ ये आप देख सकते।
अच्छा, ये बाद, ये तो अभी निर्माण कराया गया होगा बाद में।
हाँ ये तो अभी निर्माण कराया है, बाकी पुरानी चीज़ यही है, बाकी और अंदर भी है उनका।
हाँ अच्छा अच्छा, ये क्या है? श्री रामदास।
हाँ इस ये जो महाराज है ना वो यहाँ पे बैठे हुए हैं, वो सब चीज़ आपको बता देंगे गांव के।
हाँ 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 अच्छा अच्छा, वो महाराज जी हैं, आप यहाँ स्थानीय निवासी हैं।
हम नहीं, स्थानीय निवासी हैं।
अच्छा अच्छा, ये मंदिर का निर्माण बाद में कराया गया था।
हाँ हाँ बाद में कराया।
ठीक है, ये मंदिर प्राचीन शिव मंदिर के बाद ये, हाँ हाँ हाँ
ये उसमें सब है मंदिर का जो भी है, इसमें देख लो आप जाके।
अच्छा, ये मंदिर है, इसमें किन किन भगवान की मूर्तियां हैं?
हाँ पूरा सब भगवान की मूर्ति है।
माँ, ठीक है, भगवान माँ दुर्गा की तो मैं दिख गई शायद। ठीक है, तो ये मंदिर का निर्माण जो था बाद में कराया गया था। जो शिवलिंग है वो सामने वाले मंदिर में है, उसके बाद यहाँ पर जो है बाद में क्या गया था, क्या रावण जी की मूर्ति लगी है?
ये रावण जी के वो पिताजी नहीं, राम जी के पिताजी, ये विश्वास।
हाँ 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 ठीक है। अच्छा, विश्वेश्वराज जी की मूर्ति जो है, ये रावण के पिताजी की मूर्ति जो है यहाँ पर लगी हुई है।
हाँ ये उनके, हाँ ये उनकी है।
तो ये रावण के पिताजी की मूर्ति, रावण के पिताजी की मूर्ति यहाँ पर
ये राम जी, ये गौरी शंकर भगवान जी की है।
ये, अच्छा ये वाली है, ठीक है, ये रावण के पिताजी की मूर्ति है ये, ठीक है, ये गौरी शंकर जी की, हाँ ये पूजा किया करते थे।
यही पूजा किया करते थे यहाँ पे, ये पूजा किया करते, ये पूजा किया करते थे यहाँ पे होने के बाद में।
हाँ किनकी?
ये रावण जी के पिताजी हैं, यहाँ पे पूजा करते थे। जो आप bisrakh जी दिखाए मंदिर की, जहाँ पे प्राचीन शिवलिंग रखी हुई है, वहाँ पे पूजा करते थे।
ठीक है, आप सब लोग रुकिएगा, आप सब लोगों से एक बार फिर और भी बात करेंगे, चर्चा को जोड़ेंगे, क्योंकि सब युवा हैं तो युवा तो राजनीति के बारे में भी समझ रखते होंगे, तो राजनीति पर भी चर्चा हो ही जाएगी लगे हाथ। ठीक है, तो ये श्री कल्कि जी का है, ठीक है, ये कुबेर भगवान जी का मंदिर है, लक्ष्मी नारायण जी का मंदिर है, राधा कृष्ण जी का भी मंदिर है, और श्री मोहन राम जी का, ठीक है जी, हाँ ये तो राधा कृष्ण जी हैं, ठीक है, और ये मोहन राम जी, श्री मोहन राम जी का मंदिर है, ठीक है, ये श्री साईं बाबा जी हैं, और बजरंगबली का भी मंदिर है, और साथ ही साथ ये माँ काली का भी मंदिर है, ठीक है ठीक है।
ये राधा कृष्ण भगवान जी है। और यहाँ पे गौशाला है, ये गौशाला बना रखी है।
ये क्या है? ये क्या है?
ये मंदिर की जी के निर्माण के लिए दी गई है प्राधिकरण ने कुछ, हाँ बाबा के उसमें।
अच्छा
और यहाँ पे पीछे गौशाला बनी है, जैसे कि यहाँ पे सेवा संत रहते हैं, उनके लिए खान पीने के लिए उनका सब जो कोई भी आता है तो यहाँ पे अपने दान कर के जाता है कुछ।
अच्छा, ठीक है, तो गौशाला का भी निर्माण कराया जाएगा, ठीक है। ये इस्तेमाल होती होगी जरा।
हाँ इस्तेमाल होता है जी, नवरात्रि वगैरह में इसमें कामड़ आती है ना, भोले शंकर जी भगवान इसमें भी इस होके आते हैं।
हाँ हाँ अच्छा, और ये जो है ये बर्तन रखे हुए हैं यहाँ, खाना काफ़ी लोग आते होंगे यहाँ पर।
हाँ, ये खाना पाना रसोई घर है सामने। हाँ, काफ़ी लोग आते हैं जी। ये रसोई चला और हमारे बाबा बैठे हैं गांव के मेन बाबा वे हैं।
हाँ, ठीक है, बाबा जी से भी बातचीत करेंगे, भी चर्चा करेंगे बाबा जी से भी। तो ये मंदिर का प्रांगण है जहाँ पर हम लोग मौजूद हैं। इसी मंदिर की जो चर्चाएं हैं वो यहाँ से लेकर दिल्ली तक आम हैं। काफ़ी चर्चा होती है, देश भर में इस मंदिर की चर्चा होती है। हाँ, पूरा विश्व में। जी बिल्कुल, भैया बता रहे हैं कि देश ही नहीं पूरे विश्व में इसकी चर्चा है। जी हाँ बिल्कुल, तो पूरे विश्व में इसकी चर्चा है इस मंदिर की। मंदिर के बारे में जो खास बात है वो आपको पूरी बता दी गई कि ये मंदिर जो है ये दरअसल रावण के जो पिताजी थे वो यहाँ पर पूजा किया करते थे, भगवान शिव की आराधना किया करते थे। और रावण का जो बचपन था, जो सारा जीवन था, वो ज़्यादातर यहीं पर बीता था, यहीं पर गुजरा था। और इसको रावण की जन्मस्थली के नाम से भी जाना जाता है। काफ़ी दूर दूर से श्रद्धालु यहाँ आते हैं, मिलते हैं, बातचीत करते हैं। ऐसे में यहाँ एक महाराज जी भी हमारे साथ बैठे हैं, उनसे भी हम जानना चाहेंगे। काफ़ी देर से लोगों को बता रहे थे, जो श्रद्धालु आते हैं इनसे बातचीत करते रहते हैं, ये बताते हैं कि क्या कुछ यहाँ की कहानियाँ। बेटा बैठ जाए यहाँ पर अगर <laughs> आपकी आज्ञा हो तो। ठीक है, चलिए। तो महाराज जी हमारे साथ हैं। महाराज जी, हम आए बड़ी दूर से, हमने बड़ी कहानियाँ सुनी इस मंदिर की, इस गांव के बारे में कहानियाँ सुनी, इस मंदिर की कहानियाँ सुनी, तो आप भी हमें कुछ कहानियाँ सुनाइए यहाँ की जो किसी ने सुनी ना हो।
नहीं तो मतलब ऐसा है कि ये गांव तपोभूमि है, कोई मतलब मामूली बात थोड़ा है। जहाँ पर विशेश्वरा जैसे मतलब महर्षि
गीता से लेकर शिव पुराण तक इसका हमने नाम सुना है, हर जगह इसका जिक्र है।
वहाँ पुराणों में, वही तो बता रहे।
हाँ।
हाँ तो मतलब तपोभूमि है ये जगह, मतलब कोई मामूली थोड़ा कि यहाँ पर 84 लाख ऋषियों ने तपस्या की है।
अच्छा।
हाँ, यहाँ तालाब था, शायद क्या मारे क्या बेटा, यहाँ तालाब था, यहाँ पर पूरा घेरा बहुत कुछ था यहाँ, लेकिन आज कुछ नहीं है, आज नहीं है।
अच्छा।
लेकिन ये मतलब ऐसा नहीं है कि जो 12 ज्योतिर्लिंगी है ना, उससे बहुत आगे है ये मंदिर, ये जगह।
अच्छा, मनोकामना को लेकर भी सुना है कि जो मनोकामना मांगो पूरी हो जाती है।
हाँ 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 हाँ, लेकिन अब क्या है कि मनोकामना तुम्हारे मन की हो गए, लेकिन पाप के ध्येय से नहीं होना चाहिए।
हर बड़े मंदिर में, हर बड़े, कौन?
फूलन देवी यहाँ पे पूजा करने आती थी। फूलन देवी यहाँ पे पूजा करने, फूलन देवी पूजा करने आती थी जितना भी।
फूलन देवी आती थी यहाँ पूजा करने। अच्छा अच्छा
हाँ, ये बाउंड्री जो है ना, जब फूलन देवी ने कराई, ये फूलन देवी ने उठवाया, ये सारी बाउंड्री चारों तरफ फूलन देवी ने कराई है। आज फूलन देवी ने यहाँ बहुत बड़ा सहयोग किया है।
अच्छा, ठीक है।
हाँ,
फूलन देवी के बारे में सब जानते होंगे, नहीं जानते तो वो डकैत से फिर बाद में उन्होंने सब कुछ हथियार डाल के सरेंडर करने के बाद वो एक बड़ी राजनेता ही बनी। चलिए ठीक है, अब अगले इस पर आते हैं कि देखिए, एक हर मंदिर की एक अलग चर्चा होती है। हर जो बड़े मंदिर है उनके बारे में कहा जाता है कि यहाँ की हर कहानी होती है कि यहाँ किसी ने कुछ करा और उसके बाद चमत्कार हुआ। तो यहाँ की कोई ऐसी कहानी है चमत्कार की कि यहाँ किसी ने कोई मनोकामना मांगी, पूर्ण हुई, कोई कहानी आपको याद हो?
देखो एक बात बता दूं, मैं तो सन्यासी हूँ, मैं अभी 3-4 महीने से यहाँ हूँ, पहले तो हम मतलब यहाँ हूँ नहीं। अच्छा, अब इन गांव वालों के मुख से मैं सुन रहा हूँ सो बता रहा हूँ।
नहीं है।
हालांकि ये मंदिर है बहुत पुराना, और अगर मान लो आप मांगोगे तो मिलेगा,
सदियों पुराना मंदिर है, जो भी मांगोगे वही मिलता है,
अच्छा,
मिलेगा। हाँ, तपोबलम महाबलम, तपस्या करो यहाँ तो मिलेगा। अब ऐसे जब कहो कि आओ और ठाड़े होकर के मांगने लगो तो ऐसे कहीं नहीं मिलता है।
इच्छा होनी चाहिए,
इच्छा हो, तुम्हारी आत्मा की इच्छा हो, दृढ़ विश्वास हो आपका, ऊपर ऊपर नहीं महाराज जी, ऊपर ऊपर अगर करोगे तो यहाँ कुछ नहीं मिलना है, और यहाँ से धोखा ही खा के जाओगे जब इस तरह का है, तपोभूमि है, समझे ना।
ऐसे ऊपर ही ऊपर ही नहीं।
हाँ, इसलिए मतलब यहाँ पर जो संत ऋषि मुनि आई समझे, जब यहाँ 84 लाख ऋषियों ने नहीं 84 लाख ऋषियों ने तपस्या की तो इससे बड़ा स्थान कौन हो सकता है?
उसको मिलता है।
मेरी नज़र में तो कोई नहीं है, और न मतलब इतना बड़ा मैं स्थान किसी को मानता हूँ। रामेश्वरम में ठीक है, रामेश्वरम में रामचंद्र जी ने क्या समझे ना, पदम 18 जूठा बंदरों के साथ में, पदम 18 जूठा बंदरों के साथ में वो वहाँ पर मतलब शिवलिंगी को बैठा ला है रामेश्वरम में। लेकिन उससे ये कनम बहुत आगे का बना, बहुत आगे का बना हुआ।
बहुत आगे का, ठीक है, चलिए समझ गए आपकी बात को। ठीक है, तो इस मंदिर की मैं एक चीज़ है कि हम जब आए बाहर से तो ये एक मंदिर दिखा, ये एक मंदिर दिखा, ये एक मंदिर दिखा, इन मंदिरों की क्या कहानी है? सामने भी हम एक मंदिर दिख रहे
भाई देखो एक बात बता दूँ, इन मंदिरों में तो मैं आज तक गया नहीं, ये सामने मंदिर बना है ना उसमें गया हूँ, आई समझे।
हैं,
ये तो हमारे सामने 5-6 साल हुई का है बेटा, ये 5-6 साल हुई बने,
बाद में बनाए गए हैं ये।
5-6 साल नहीं हुई इसको तुमने
बस 5-6 साल हुई बनी, कोई ज़्यादा
हमारे यहाँ का अधिग्रहण हुआ था ना, उससे पहले का मंदिर है ये।
हाँ नहीं क्या,
मोहन राम का मंदिर जब अधिग्रहण भी नहीं हुआ था, जब से पहले से मंदिर है ये। अशोक जी महाराज जी का मंदिर है, उन्होंने इसका निर्माण करा था। हाँ,
नहीं तो हमारे सामने अभी बनी जी मंदिर, ये भी अभी बना है, 6-7 साल हुई है।
ठीक है, हाँ बनने को तो आपके सामने बहुत कुछ बन गया, बिल्डिंगें भी आपके सामने ही बन गई होंगी जी।
हाँ, हमारे सामने ये बिल्डिंग ही बन रही है, ये बात सच है, हमारे सामने ही बिल्डिंगें बन रही हैं। ये पहले ये यहाँ कुछ नहीं था।
हमारे वो ताऊ जी बैठे हैं ना, वो गांव से हैं, वो हमसे ज़्यादा बुजुर्ग हैं, वो बताएंगे सगली कहानी हो।
उनसे तो बातचीत की जाएगी, युवाओं और बुजुर्गों से तो देखिए चुनाव भी नज़दीक आ रहे हैं तो चुनाव को लेकर भी बातचीत की जाएगी, बिल्कुल।
हाँ, वो ताऊ जी हैं हमारे।
हाँ ठीक है, उनसे बातचीत करेंगे। पहले मंदिर थोड़ा सा घूम लेते हैं, मंदिर को थोड़ा सा विचड़।
हाँ, ये ताऊ,
ये किनके हैं ये बड़े बड़े?
हाँ, ये सब मंदिर में ही रहते हैं जी।
ये मंदिर में ही रहते हैं, मंदिर के पालतू हैं ये, हैं यहाँ पर अपना अभी दे रहे हैं।
हाँ, सब मंदिर में रहते
ठीक है चलिए, तो ये मंदिर है, ये क्या है? ये पीछे गली रास्ता निकलता है पीछे। अच्छा, ये यहाँ से दूसरा रास्ता है जो गांव की तरफ जाता है। ये एक भवन है जो श्री रामदास जी के नाम से है, सदन है दरअसल। और यहाँ पर क्या है, लोग जो हैं बाहर से आते हैं तो कोई महंत वगैरह, कोई बाबा पुजारी जो भी आते हैं वो यहाँ पर रहते हैं, विश्राम करते हैं। तो ये वो जगह है। इसके साथ ही ये जो दरवाज़ा आप देख रहे हैं, ये दरवाज़ा जो है पीछे गाँव की तरफ खुलता है।
पैदल रास्ता है ये, ठीक है, गाड़ी नहीं आ सकती शायद यहाँ, तो ये पैदल रास्ता है। पैदल वालों के लिए, जो गांव के लोग हैं वो पूजा अर्चना के लिए यहाँ से आते हैं। ये रास्ता जो है वो बनाया गया है। काफ़ी संख्या में जो श्रद्धालु हैं यहाँ पर आ रहे हैं, जा रहे हैं। तो आज दशहरे का दिन है, तो दशहरे के दिन इस जगह की जो महत्वता है वो और ज़्यादा बढ़ जाती है और ज़्यादा अधिक हो जाती है। तो ऐसे में यहाँ पर काफ़ी लोग जो हैं बाहर से आ रहे हैं, लगातार आते हुए दिख रहे हैं। ये मंदिर आपको दिखाया, ये पूरा ये दरवाज़ा था जहाँ से लोग आ रहे थे। आप जी, आपका क्या नाम है?
हमारा नाम पंडित प्रिंस मिश्रा।
अच्छा पंडित जी, आप यहीं के देख रेख करते हैं यहाँ पे?
जी, यहीं रहते हैं। जी।
अच्छा ठीक है पंडित जी, तो ये बताइए आज क्या है, आज कुछ है खास यहाँ?
यहाँ भैया जैसा रोज रहता वैसे ही खास है। खास ये
रावण जी की जन्मस्थली है, हाँ, तो आज का दिन खास होना चाहिए।
है कि जैसे यहाँ हर दिन खुशियाँ से लोग बाग आते हैं, गाँव को खुशी से रहते हैं, बस आज लोगों के चेहरे पर खुशी नहीं दिखेगी।
अच्छा, आज उदासी है लोगों के चेहरों पे।
हाँ, अलग ही माहौल होता है आज का, मतलब कि शांति स्वभाव।
अच्छा, मैं समझ गया कि आज जो है, आज खुशियाँ मनाने का दिन नहीं, आज शोक का दिन है यहाँ।
हाँ, यहाँ आज शांति का दिन है, आज शांत रहेंगे सभी लोग बाग।
अच्छा अच्छा, बाकी दिनों की तरह खुशी का माहौल नहीं दिखेगा।
जी। हाँ हाँ, आज बाकी दिन तो बिल्कुल अलग होता है, लेकिन आज बिल्कुल अलग रहेगा।
अच्छा
यहाँ बिल्कुल शांति, कोई चहल पहल नहीं।
अच्छा, कब से है ये, मतलब ये शोक वाली जो आप स्थिति बता रहे हैं कि खुशियाँ नहीं मनाई जाती आज के दिन, कब से ऐसा चला रहा है?
भैया हम तो 2012 से यहाँ, मतलब कि हमारा आना जाना है परमानेंट। मैं भी नहीं रुकता हूँ, मैं वृंदावन परमानेंट रहता हूँ।
अच्छा, मथुरा से।
जी, लेकिन यहाँ आ जाता हूँ, कभी महीना भर रुकता हूँ, कभी 2 महीने।
अच्छा, आते जाते रहते हैं पूजा के साथ। चलिए ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपसे बात करने के लिए। तो ये मंदिर है, ये मंदिर का प्रांगण जहाँ पर जी जी जी, अच्छा ठीक है, नहीं नहीं आते हैं, बिल्कुल आते हैं। तो ये मंदिर का प्रांगण हम आपको दिखा रहे थे, ये पूरी जगह है। इसके बाद ये बनाया गया, ये जो मुख्य द्वार है वो ये है, विशालकाय मुख्य द्वार है। यहाँ से लोग आते जाते हैं। आज का दिन यहाँ खास था, इसलिए हम यहाँ पर आए, यहाँ पर बातचीत की, काफ़ी लोगों से बातचीत की, महंत से बातचीत की, पुजारियों से बातचीत की, काफ़ी जो लोग यहाँ पर थे उनसे भी बातचीत की और जानने की कोशिश की कि आखिर आज के दिन यहाँ पर किस तरीके का माहौल रहता है। फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद। इसी मंदिर की जो चर्चाएं हैं वो यहाँ से लेकर दिल्ली तक आम है।
तपोभूमि है ये जगह, मतलब कोई मामूली थोड़ा कि यहाँ पर 84 लाख ऋषियों ने तपस्या की है।
हाँ, तो ये जो है यहाँ से गुफा जो है वो नज़र आ रही है। तो ठीक है, तो ये गुफा जो है ये इस मंदिर के अंदर गुफा है, ठीक है, अंदर से यहाँ से कहीं से जा रही है ये, ठीक है। तो ये गुफा आपको दिखा रहे हैं, एक्सक्लूसिव तस्वीरें हैं ये। घूंघट का जमाना चला गया, अब घूंघट काहे लगा रही हैं आप?
तपोबलम महाबलम, तपस्या करो यहाँ तो मिलेगा।